दोस्तों, रिसेंटली एनडीटीवी के मशहूर जर्नलिस्ट Kamal Khan, उससे पहले सिद्धार्थ शुक्ला, उससे पहले पुनीत राजकुमार, ऐसे ऐसे लोग, जाने माने लोग Heart Attack से डेथ हो गया। और लोग सोचने लगते हैं कि भाई Heart Attack से क्यों डेथ हो जाती है, जबकि आप देखेंगे दो और Heart Attack मशहूर लोगों को हुआ था, कपिल देव और सौरव गांगुली, दोनों बच गए। तो ये पूछा जाता है कि सर ये Heart Attack होने के बाद कैसे कोई बच जाता है, कैसे कोई मर जाता है। तो ये आज मैं खुलासा करना चाहता हूँ आपके सामने। देखिए, पहले तो ये समझते हैं Heart Attack होता क्या है। heart पूरे बॉडी को जब ब्लड सप्लाई करती है तो अपने लिए तीन ट्यूब लेती है और इन तीनों के अंदर कहीं पे भी ब्लॉकेज हो और वो ब्लॉकेज बढ़ता जाए और एक दिन वो ब्लॉकेज बस्ट करके हंड्रेड हो जाए। हंड्रेड जैसे ही होगी ब्लड सप्लाई बंद हो जाएगी उस एरिया का और वो एरिया डेड हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं Heart Attack. मतलब Heart Attack का मतलब है कोई एरिया में हंड्रेड परसेंट ब्लॉकेज हो जाना heart के तीनों ट्यूब के अंदर, तो वो हंड्रेड होते ही सप्लाई हो जाएगी ज़ीरो और वो एरिया डेड होगा। तो वो कितना बड़ा एरिया डेड होगा इसके ऊपर डिपेंड करता है वो Heart Attack से डेथ होगी या नहीं होगी। ये बात आपको समझाना चाहता हूँ। तो एक बार देखते हैं heart की पूरी ब्लड सप्लाई को। देखिए, ये पूरे बॉडी के अंदर heart को दिखा रहा हूँ और अब इसके बाद थोड़ा सा और बड़ा करके दिखा रहा हूँ। ये चेस्ट के अंदर heart, heart बीच में दोनों तरफ लंग्स है और उसके बाद आप देख रहे हैं अब heart को और बड़ा करके दिखा रहा हूँ। heart जब पूरे बॉडी को ब्लड देती है ये बड़े एरो से, तो अपने लिए तीन छोटे छोटे एरो ले लेता है। These are called coronary arteries. ये तीनों ट्यूब को और बड़ा करके दिखा रहा हूँ। एक राइट साइड में है, वो है राइट कोरोनरी आर्टरी, उससे तीस परसेंट heart को सप्लाई मिलती है। लेफ्ट में दो है, एक फ्रंट में जाती है, इसका नाम है L A D, left anterior descending, इसमें पचास परसेंट के करीब सप्लाई होती है। और एक लेफ्ट सर्कमफ्लेक्स है पीछे की तरफ, उसमें बीस परसेंट की सप्लाई होती है। अब ये तीनों ट्यूब में से कहीं पे भी Heart Attack हो जाए तो एक ट्यूब अगर डेड हो जाए तो दो ट्यूब तो जिंदा रहेगा, तो आदमी मरेगा नहीं। पर अगर दो ट्यूब एक साथ बंद हो जाए तो Heart Attack से डेथ हो सकता है। तो दो ट्यूब कब बंद होगा? जब इन दोनों ट्यूब, लेफ्ट वाले दोनों ट्यूब के एकदम शुरुआत में Heart Attack हो, और इसको बोलते हैं लेफ्ट मेन ट्यूब। इस लेफ्ट मेन ट्यूब के अंदर अगर ब्लॉकेज हो और वो बढ़ता जाए और वो एक दिन Heart Attack करे तो इसका डेथ होने का पूरा चांसेस है। तो इसलिए आपको location of the blockage is very important. याद रखिएगा, जब भी कोई को Heart Attack होता है वो बचेगा या नहीं बचेगा डिपेंड करता है लोकेशन। लोकेशन अगर एक ही ट्यूब में है और नीचे की तरफ है तो, तो छोटा Heart Attack होगा, अगर एकदम शुरुआत में है तो बड़ा Heart Attack होगा, पर मरेगा नहीं आदमी। पर अगर दो ट्यूब का एक साथ कंबाइन जहाँ पे वहाँ पे Heart Attack हो, लेफ्ट मेन में Heart Attack हो तो जान चली जाएगी। अब आते हैं कि Heart Attack होता क्यों है। Heart Attack का मेन कारण तो हम लोग को सबको मालूम है, high cholesterol, high triglyceride, high blood pressure, high sugar, irregular food habits और बहुत सारा फैट का खाना और बहुत एक्सेसिव टेंशन, स्मोकिंग, ये सब सब मिलके heart की बीमारी होती है। इनमें से ज़्यादातर लोगों को कंट्रोल हो जाती है, ब्लड प्रेशर, शुगर होता है वो कंट्रोल कर लेते हैं, पर ज़्यादातर लोग अवॉइड करते हैं स्ट्रेस को कंट्रोल करना। और हो सकता है Kamal Khan के केस में stress was a major factor. इतने इंपॉर्टेंट आदमी है और इलेक्शन सामने आ रहा है, चारों तरफ इंटरव्यू लेने की टेंशन, और tension is one of the major कारण ऑफ Heart Attack. तो ये बात आपको समझना पड़ेगा कि Heart Attack से टेंशन का बहुत डायरेक्ट रिश्ता है और टेंशन कम करने का हम लोग को हर वक्त सोचना चाहिए। ज़्यादातर लोग देखेंगे आप टेंशन के वक्त ही Heart Attack में आता है। और इसके साथ दो और चीज़ होनी चाहिए, वो है लिपिड प्रोफाइल ज़रूर चेक करवाइए। अगर कोलेस्ट्रॉल हाई है, ट्राइग्लिसराइड हाई है या कोई family history of heart disease है तो Heart Attack के चांसेस ज़्यादा रहता है। ब्लड प्रेशर शुगर हो तो भी Heart Attack के चांसेस ज़्यादा रहता है। स्मोकिंग हो तो भी Heart Attack के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। हमने देखा जर्नलिस्ट लोग स्मोक खूब करते हैं, खाना बहुत फैटी खाते हैं क्योंकि उनको हर ओकेशन में बहुत अच्छे से खिलाया जाता है और उनकी हाई स्ट्रेस लाइफ होती है। तो यही कारण रही होगी Kamal Khan के साथ जो उनको Heart Attack हुआ। पर location of the blockage was very important. मैं लोग बोलते हैं सर मुझे लोकेशन कैसे पता चल सकता है, तो अगर आप एक टेस्ट होती है सीटी कोरोनरी स्कैन, आजकल angiography के जगह हो गई है सीटी angiography. आप जाइए, लेटिए, ऊपर मशीन से स्कैन करके आपको बता देगा दो मिनट में कितनी ब्लॉकेज है। और ये स्कैनिंग आजकल सात आठ हज़ार में इंडिया में हर जगह होने लग गई है। तो आप अगर सीटी कोरोनरी स्कैन करके आगे से ब्लॉकेज को डिटेक्ट कर सकते हैं तो आप सडन मौत से अपने आप को बचा सकते हैं। अगर मेन इंपॉर्टेंट ट्यूब में हो, सबसे लेफ्ट मेन में ब्लॉकेज हो, तो आपको पहले से ही पता चल जाना चाहिए। या तो आप डबल प्रिकॉशन लोगे या तो फिर उसका निदान करोगे। तो आज यहीं पे रोकते हैं दोस्तों। मेरा नाम dr bimal chhajer है। आपको मालूम है heart का ट्रीटमेंट करते हैं हम लोग lifestyle के थ्रू और लोगों को बचाते हैं Heart Attack से। तो मैं, मैं जब भी कोई इंपॉर्टेंट आदमी को देखता हूँ Heart Attack से मरता है तो मुझे लगता है इससे बहुत आदमी सीख ले सकता है। तो आप ज़रूर इसको लोगों तक पहुँचाइए बात को। Heart Attack को प्रिवेंट करना बहुत ज़रूरी है और कहाँ पे लोकेशन है उसको जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये बात सबको याद दिलाना चाहिए। आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इसको Like कीजिए और हमारे बहुत सारे heart के ऊपर वीडियो देख सकते हैं आप।